Hello and welcome back to Car Blog India. आप में से जो लोग हमें काफ़ी टाइम से फॉलो करते आ रहे हैं उनको शायद याद होगा कि आज से कुछ महीने पहले हमने Citroen C three Aircross का एक काफ़ी डिटेल रिव्यू करा था, जिसमें हमने आपको इस गाड़ी की काफ़ी खूबियों के बारे में बताया था। कुछ ऐसी चीज़ें भी थी जो हमें उतनी पसंद नहीं आई, उनके बारे में भी बताया था। और आज हम एक बार फिर से उसी गाड़ी के साथ यहाँ पे मौजूद हैं। बट हाँ, थोड़ा सा डिफरेंस ज़रूर है। एक बहुत बड़ा अपग्रेड मिला है Citroen C three Aircross को in the form of an automatic transmission. तो अपने इस रिव्यू में हम इस गाड़ी के ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन की परफॉर्मेंस पे ही फोकस करेंगे और आपको ये बताएंगे कि इस नए ट्रांसमिशन की वजह से इस गाड़ी के बिहेवियर में या परफॉर्मेंस में कितना डिफरेंस आया है, गाड़ी चलाने में कैसी है, इसका ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन कितना स्मूथ है, इसका एवरेज कैसा है, ये सारी चीज़ें हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो मेरे इस वीडियो को अंत तक देखिए। अगर आपने अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन दबाइए हमारे ऐसे वीडियो अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो जनरली दोस्तों हम अपने रिव्यू शुरू करते हैं एक्सटीरियर डिजाइन एंड लुक्स के साथ, but Citroen C three Aircross automatic के मामले में एक्सटीरियर में या फिर इवन इंटीरियर में कोई भी चेंज नहीं हुआ है। This car is exactly the same as how it used to be, just that इसको एक ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल गया है। तो अपने इस वीडियो को हम थोड़ा शॉर्ट रखेंगे, थोड़ा क्रिस्प रखेंगे और सिर्फ इसके ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन की परफॉर्मेंस के बारे में ही बताएंगे। लेकिन अगर आपको हमारे डिजाइन के रिव्यू को देखना है या फिर हमारे इंटीरियर के रिव्यू को, हमारे जो थॉट्स हैं उनको देखना है, तो ऊपर बने हुए आई बटन पे आप क्लिक करिए और हमारा डिटेल रिव्यू देखिए सी थ्री एयरक्रॉस का। फिलहाल let's get to the business and go inside and start driving this car. तो चलिए दोस्तों, हमने नई Citroen C three Aircross को चलाना स्टार्ट कर दिया है। तो इससे पहले मैं आपको इसकी परफॉर्मेंस की बात करूं ट्रांसमिशन के, मैं आपको थोड़े स्पेक्स बता देता हूं। तो पहले की तरह अभी भी इस गाड़ी में आपको एक one point two litre turbo charge petrol engine मिल रहा है, जो कि बनाता है एक सौ दस पी एस की maximum power. Manual transmission variant की अगर हम बात करें तो उसमें आपको वन नाइंटी एन एम का पीक टॉर्क मिल जाता है, which is decent, but for the automatic transmission variant you get a peak torque of two hundred and five N M, which is fifteen N M more than what you get on the manual transmission version. तो जी हाँ दोस्तों, ऑटोमेटिक वर्जन को थोड़ा टॉर्क ज़्यादा मिल चुका है। एंड फिर अगर हम इस गाड़ी को चलाने की बात करें तो जब हमने इस गाड़ी को पहले चलाया था तब भी हमारा यही कहना था कि ये जो इंजन है काफ़ी ईगर है, it offers a good mix of performance and fuel efficiency, and अभी भी वैसा ही कुछ है because it feels because this car feels quick enough. इसमें परफॉर्मेंस की अगर बात करें, पावर की या टॉर्क की बात करें, तो that is there in abundance. और फिर अगर बात आ जाती है इस नए ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन की, तो पहली चीज़ जो मैंने नोटिस करी वो ये थी कि इसके जो गियर शिफ्ट्स हैं वो काफ़ी स्मूथ हैं। तो अगर आप स्पेशली इस गाड़ी को जेंटली चला रहे हैं तो जो गियर शिफ्ट्स हैं they are actually very very smooth. In fact थोड़ा सा सी वी टी वाली फील आ जाती है, इतना स्मूथ फील होता है ट्रांसमिशन। वहीं अगर आप इस गाड़ी को तेज चलाने के मूड में हैं, if you are driving I would say fast, if you are accelerating rapidly, तो भी इसके जो गियर शिफ्ट्स हैं they are quite quick, although D C Ts इतने क्विक तो नहीं है for obvious reasons, but for a six speed torque converter transmission the gear shifts they are quite good. And हमने इस गाड़ी का एक्सेलरेशन टेस्ट भी किया जिसमें इस गाड़ी ने काफ़ी सही परफॉर्म किया। तो आप ऊपर बने हुए आई बटन पर क्लिक करके वो एक्सेलरेशन टेस्ट भी देख सकते हैं। बट फिलहाल मेरा यही मानना रहेगा कि because ये गाड़ी जो है सी थ्री एयरक्रॉस जो है हमेशा से कंफर्ट की तरफ बायस्ड रही है, तो this car is better driven gently, it is better enjoyed at I would say moderate speeds, and at such speeds the transmission it feels really very nice. And वहीं कभी अगर आपको इस गाड़ी को भगाने की ज़रूरत महसूस होती है तो उसमें भी एक ट्रांसमिशन आपको let down नहीं करेगा। So overall this transmission is a pretty well sorted unit. तो अगर आप उनमें से थे जो कि सी थ्री एयरक्रॉस को अभी तक कंसिडर इसलिए नहीं कर रहे थे because इसमें ऑटोमेटिक ऑप्शन अवेलेबल नहीं था, तो वो चीज़ चेंज हो गई है because now you get a decent six speed torque converter automatic. And अगर आप उनमें से थे जिनको एक automatic five plus two seven seater गाड़ी चाहिए थी जो कि प्रैक्टिकलिटी में और कंफर्ट में काफ़ी ज़्यादा हाई स्कोर करे, तो आप definitely C three Aircross automatic को कंसिडर कर सकते हैं। तो दोस्तों, कार बायर्स और सिट्रन के डीलरशिप स्टाफ से हमें जो फीडबैक मिला, जो बात करके उनसे हमें पता लगा, वो ये था कि सी थ्री एयरक्रॉस का एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक ये था कि उसमें ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन की सुविधा अवेलेबल ही नहीं थी, जो कि आज की डेट में एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक हो जाता है सिंपली because काफ़ी लोग अब ऑटोमेटिक्स प्रेफर करने लगे हैं। तो फाइनली सिट्रन ने वो एक पॉइंट जो था, इशू था, उसको एड्रेस कर दिया and this car gets a decent six speed automatic transmission and it's a proper torque converter automatic and not an A M T. So in that way it's a very nice upgrade. But हाँ, यहाँ पे कुछ चीज़ें अभी भी हैं ऐसी जो कि शायद आपको बग करेंगी, जैसे कि इसमें अभी तक कुछ फीचर्स जो कि आजकल बहुत डिमांड में वो नहीं मिले हैं। अभी तक इस गाड़ी में सनरूफ अवेलेबल नहीं है या फिर वायरलेस फ़ोन चार्जर वगैरह भी अवेलेबल नहीं है। यही नहीं, अगर आप इसके डोर हैंडल्स वगैरह देखेंगे तो they also feel quite basic मिलती है। तो ये कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो कि पहले भी कार बायर्स इस कार में एक्सपेक्ट करते थे, शायद आगे भी करते रहेंगे। But the good part is that this car has got a decent automatic transmission and अगर आप उनमें से हैं जिनको एक well priced five plus two यानी कि एक small seven seater M P V या क्रॉसओवर चाहिए और कंफर्ट आपका एक मेन प्रायोरिटी है, तो ज़रूर आप इस गाड़ी को कंसिडर कर सकते हैं। इस गाड़ी के प्राइसेस हम नीचे आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे देंगे। अगर आपके जहन में इस गाड़ी को लेकर कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट्स हैं, तो हमसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है। मैं हूं आपका होस्ट सिद्धार्थ, और पूरी आशा फिर से मिलेंगे Car Blog India के यूट्यूब चैनल पर।